है रो दोस्तो आज हमें गिजमो देखना है गिजमो के और भी जो फंक्सन होते हैं उन्हें समझना है था कि हमें जब जीब्रेस में काम करना होगा तो बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े इसलिए आपको गिजमो के कुछ सेटिंग है वो देखनी होगी और देखेंगे और में चलना लाइट बॉक्स में जो पहले से इसमें प्रोजेक् тоже में तो प्रोजेक्त में एक आपका यह डेमो हैड़ी मिल का माडल पड़ा है इसको डाबल क्लिक करना और डाबल क्लिक करने के बात में यह आपके ब Coke स्पेस काम सीन में आज हमें क्या करना है यह हमारा एक female का model है इसमें कुछ चीज़ों को हम add करते हैं तो अगर आपको और भी चीज़ा add करनी है तो आप यह सब टूल में जाना और सब टूल में नीचे option आपको मिलेगा append का तो आप इस append को क्लिक करेंगे तो आप 3D मेसिस के अंदर आ जाएंगे यह basic shapes हैं इनमें से आप कोई basic shape यहां पर attach कर सकते हैं तो हम यहां पर यह ring 3D नाम का basic shape है इसको यहां पर add करेंगे append कराएंगे append का basically यहीं मतलब होता है कि आप जो भी existing model है उसके साथ में एक नया model add करने जा रहे हैं तो अभी यह model आपने यहां पर add कर दिया है पर यह बहुत ही बड़ा आ रहा है तो क्या करना है यहां से layer को click करना है यह layer जिस पर यह model है यह फिर simply आपको alt button press करके कि इस model के उपर click कर देना है तो वह automatically select हो जाएगा अब आप इस में से कोई भी टूल ले सकते हैं मूब इसकेल या गिजमों का कोई भी टूल ले सकते हैं किनों क्यों कि तीनों टूल एकी साथ मिलते हैं इसमों आगया आपके यहां पर देखिए सरकल है यह arrow आ रहे हैं इससे यहां पर आप स्केल कर सकते हैं तो अभी हमें इसको स्केल डाउन करना है कि तो बीच वाला सेंटर वाला पॉइंट आपको लेना है यह इस सारे आपके चोटे बड़े हो रहे हैं यह सभी चोटे तो यह प्रॉब्लम मैं प्रॉब्लम नहीं है अपकी सेटिंग में अभी हमने आपको बताया कि गिजमो की सेटिंग थोड़ी सी आपको उस पर काम करना होगा तो अगर कोई एक लेयर सिलेक्ट है और आपका जो ट सारे यहां पर टिक लगे हुए हैं आप एक बार इसको कहीं पर भी क्लिक कर दोगे तो यह कई सारे नहीं हो करके सिंगल टिक लगा होगा इसका मतलब यह जो भी लेयर यहां से सिलेक्ट है बस उसी लेयर पर यह काम करेगा तो अगर इस केल आप कर रहे हो तो सेम लेयर स्के कर लेगा और सभी औब्जेट को साथ छोटा बड़ा करेगा तो जैसी आपकी requirement है वैसा आप यहां पर सेट करना पर अभी requirement मेरी यह है कि यहां पर single object को हमें छोटा बड़ा करना स्केल करना है स्केल करते यह के मूफ एयरो से साइड मे लेकर बिया स्केल करना में तो यहां पर हम कर अंद एसको यहमें फिट करना है इसके कान के पास में इसी Clear फिट करना को तो यहां पर हम क्लिक कर सकते हैं जिए के सेंटर पर F प्रेस करेंगे F से यह front पे बिल्गुछ सामने आ जाएगा फिर से इसको rotate करना है तो आप X जो circle बना हुआ है इसे rotate होगा X rotation और अगर आप shift प्रेस करते हैं तो आप नीचे देखेंगा यह decimal value को चल रही है 19.9 something अगर आप shift प्रेस कर ले तो देखें यह complete value चल रही है और integer value मिल ले यह complete value तो 90 degree यहां से किया rotation फिर से Z में 90 degree rotation हमें करना होगा यह यह रहा 90 degree और थोड़ा सा move करके नीचे ले के आते हैं काफी बड़ा है अभी scale कर सकते हैं और फिर से इसको move करके इसके ear ring की तरह हमें यूज करना है तो इसके ear में हमें इसको fit करना होगा तो यहां पर move tool थोड़ा सा rotate कर सकते हैं इधर को देखें काफी अच्छा यहां पर हमने fit कर दिया है थोड़ा सा उपर यहां पर कर सकते हैं अब यह गिजमों आपको हटाना यहां से तो आप अपने keyboard से q बटन जो है उसको प्रेस कर सकते हैं यह w के पहले q बटन है q for q या फिर यहां से आप जाकर के यह सीधा ड्रॉप पर क्लिक कर सकते हैं तो आपका साइस का यह टॉरस लेना है या फिर रिंग तो आप इस लेयर को यहां से देखे एक option आरा duplicate का कर सकते हैं डूप्लिकेट और जब यह हो गया तो आप फिर से मूफ टू लाएंगे क्योंकि इस बारी मूफ करना है ना हमको तीस एरो से हम इसको मूफ करके यहां पर रखेंगे अभी साइट से देखेंगे तो अभी फिट नहीं हुआ है थोड़ा संदर येस अभी ये थोड़ा सा move rotate होना चाहिए outside जிससे यह वाला है तो यहां से हमिसको outside पिर से गिज्मो अटाना क्यों बटन को प्रेस कर सकते हैं फिर यहां ड्रॉ बटन पर क्लिक कर सकते हैं तो इस तरह से आपने देखा अगर कोई single model को आपको rotate करना या scale करना है या फिर जितने भी model आपके scene में exist कर रहे हैं उन सभी को तो आप किस तरह से gizmo में option आएगा अभी नहीं मिलेगा पर जैसे आप किसी gizmo में move scale या rotation tool को click करेंगे तो यह gizmo आजाएगा तो जो भी selected होगा यहां से देख सकते हैं कौन सा object आपका selection में है इस पर काम कर सकते हैं तो पहला option आपको clear हो गया अभी दूसरा option यह log बन क्या रहा है इसका क्या reason है तो चलते हैं इस object को select करते हैं alt के साथ click करते हैं इसके उपर या फिर layer से जैसा भी आपका यहां पर देखिए alt के साथ click किया अभी हमने यहां पर single लगा हुआ है इसको move करेंगे तो single आपका जो face है वह move करेगा अभी क्या करना है हम यहां पर देखिए यह log बना हुआ हुआ यहां पर इस जीगे अगर हम यह देखिए log open भी हो रहा है open ओ गया फिर close हो गया ओपन हो करेंगे तो यहां से रोटेट भी होगा इसका center point यह center axis लेकिन अगर आपको लगता है कि center axis यहां नहीं होना चाहिए I think नीचे रखना चाहिए हमको तो हम alt button को press करके यहां से यह नीचे ला सकते है अब देखिए इस वाले object का center axis नीचे आ रोटेट करेंगे तो यह नीचे से रोटेट होगा यह फिर आपको लगता है कि यहां से रोटेट होना चाहिए इस जीगे से तो अब alt press करेंगे यह lock खुल गया यानि कि axis open हो चुकी है यहां से अब आप इसको रोटेट करेंगे देखिए वहां से रोटेट हो रहा है आपको यहां से rotation करने है आप फिर से alt button को प्रिस कर सकते हैं ताकि lock open हो जाए देखिए lock उपर दिखने रहा है यहां से आपको यह side में रखना है अभी आप रोटेट करेंगे इसको model को तो देखिए यहां से rotation हो रही है इस जीगे से यह देखिए तो आप कहीं पर इसका center point generate कर सकते हैं आपको लगता है कि काफी सारे object होते हैं जिनको center के according रोटेट करना होता है जैसे कोई design घड़ी की जैसे number है वो 12123 ऐसके round में उसका center point बिल्गूल बीच में होता है अगर ऐसा करना है तो आप ऐसा कर सकते हैं तो यहां पर हम चलते हैं इसको alt press करके या फिर आप lock up को click कर सकते हो एक बार click करो ओपन हो जा सब्सक्री suggest rail को अब जब इसको अम रोटेट करें तो देखे इसके around में your to its rasa अब क्या कर सकते हो इसकी center links को कहीं पर भी सेट कर सकते हो इस्लाइक तो अब हमें क्या करना है अब यह काम हो गहां यहां से रूटेट करें अपर object पर कौ अब औस प्रॉब्लम हो जाएगी यहा meter यह धृहां पर ऑल्ट बटन को प्रेस्त करके यह देखिए यहां पर यह वॉम बटन अरहा है यह होम बटन का मतलब होता है कि आ ने अभ इस ऑब्जेट के सेंटर प्शिस आज जाएगा जहां पर भी सॉब्जेट का सेंटर हो यह axis जो है इसके center पर आ जाएगा तो हमने alt button को प्रेस किया और यहां से home button को click कर लिया है देखिए इसके फिर से center में आ गया अब आप जब इसको rotate करेंगे तो यह अपनी axis पर rotate हो रहा है तो जब आपको जरूरत होगी तो आप इसका center axis कहीं पर भी set कर सकते हैं अपने according की lock up को on करके या फिर यह home button को click आप तब करोगे जब यह center axis के पास नहीं होगा कहीं और रखा होगा यहां पर रखा हुआ है अब हम चाहते हैं कि यहां से rotation अगर करेंगे तो यह problem हमारे इस टैप से आप यहां से देख सकते हैं टॉप से देखिए इस टाइप की problem हम चाहते हैं यह अपने एक्सिस पर रोटेट करें तो इसका center axis इसके पास ही होना चाहिए तो आप अल्ट प्रेस करोगे यह lock up on हो गया है lock जो आप बना हुआ है और की object के किसी भी जिगह पर हमसे क्लिक हो गया है let's की यहां पर क्लिक हो गया तो आप देखोगे कि आपका जो center जो गिजम है वह कहां पर चला और कैसे तिर्चा हो गया ट्यणा मेडा से हो रहा है अगर और प्रेस है और अपने यहां पर क्लिक कर दिया तो देखिए फिर भी यह ट्यणा मेडा है यह देखिए अब आप इसको ऐसे रोटेट करोगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी ऐसे रोटेट करोगे तो भी प्रॉब्लम आ जाएगी ठीक से रोटेशन ने मेंटेन कर रहा है तो आपको करना क्या है आपको वापस से और प्रेस करना है और यह जो रोटेशन वाली बटन है इसको क्लिक कर दिना है देखिए यह आपका जो गिजम है विल्कुल पर फ्यक्ट ली बिल्कुल जैसा होना चीद्धा सा और सक बिल्कुल आपको सेंटर पर करके और प्रेस करकर करना है तो कहीं यहां पर भी set कर सकते जहां पर भी आपको ठीक लगे तो यह गिजमों के कुछ यहां पर function थे जो आपने अच्छे से देख लिए हैं कुछ function और रहे गए हैं जिसे यह आप पिन के लिए रहे गया location के लिए और यह option रहे गया है customization का तो यह हम next video में करेंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिना नए टॉपिक के साथ में थैंक यू टाटा बाय बाय